हाय एवरीवन, मेरा नाम है ADARSH और आप देख रहे हैं BHU पाठशाला। जो GK & GS की एक सीरीज़ हम करते हुए चल रहे हैं उसका ये पार्ट थ्री है। और जो भी लोग नए हैं वो BHU पाठशाला को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको एजुकेशनल कंटेंट्स के वीडियोस मिल सकें, आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल सकें और आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस न करें। स्पेशली अगर आप किसी यूनिवर्सिटी एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को अवेल करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से BHU पाठशाला ऐप को डाउनलोड करें, BHU Pathshala, BHU Pathshala app को डाउनलोड करें। और या फिर हमें आप इस नम, इस नंबर पे, इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो so let's start our video, चलिए शुरू करते हैं। And the very first question is, which of the following mountain range is the oldest? निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो अगर इन चारों ऑप्शंस को हम देखें तो उसके बाद जो ये ऑप्शन सी है Aravalli, that is Aravalli is the oldest mountain range in India, ठीक है। और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है, highest peak, that is Guru Shikhar, और उसकी लंबाई 1720 मीटर है। Question number two is, Bomdila pass is situated in which state? Bomdila दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो जो बोमडीला दर्रा है यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और अगर मैं बात करूं सिक्किम की तो सिक्किम में नाथुला दर्रा, I hope आप लोगों ने नाम सुना होगा, N A T H U L A, Nathula दर्रा। और वहीं अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर में तो जो पीर पंजाल रेंज है, पीर पंजाल, ये है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। चल, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं अब। Question number three is, Sundarban delta is formed by which river? Sundarban delta कौन सी नदी बनाती है? तो जो सुंदरबन डेल्टा है ये गंगा और ये गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों ही नदियाँ मिलकर बनाती हैं। और मैं आपको बताते चलूँ, जो सुंदरबन डेल्टा है सबसे बड़ा डेल्टा है पूरे विश्व का। और एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा यहाँ पे, हालांकि मैं उसका उत्तर भी खुद ही दे दूंगा, कि जो लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है उसका आप नाम बताइए। तो उसका नाम हो जाएगा माजुली, उसको माजुली नाम से जाना जाता है, और जो कि ब्रह्मपुत्र बनाती है, ठीक है। नाम है उसका M A J U L I. So moving to the question number 4, and the question is कि when was Steel Authority of India Limited, that is S A I L, SAIL established? भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड की स्थापना 1954 में हुई। अगली स्लाइड पे चलते हैं। The question number 5 is what for barometer is used? Barometer का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो आप लोगों के लिए मैं बता दूं, बैरोमीटर एक यंत्र होता है which is used for measuring atmospheric pressure. So option B will be our correct answer. वायु दाब मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, Kalibangan, a site of Indus Valley civilization, is situated in which state? Kalibangan जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल है किस राज्य में स्थित है? तो कालीबंगन एक सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है और ये राजस्थान में स्थित है। चलिए आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन है मेरे पास कि आलमगीरपुर हिंडन, जिसको हिंडन नदी के किनारे है, वो किस राज्य में स्थित है और वो भी इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक साइट रहा है। Question number 7 is a famous battle between 10 kings, दस राजन्य battle was fought on the bank of which river? प्रसिद्ध 10 राजाओं के बीच हुआ दशराज्ञ युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो जी ये युद्ध था, ये पुरुषाणी नदी के तट पर लड़ा गया था। Option B, option B will be our right answer, Purushani नदी के तट पर लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर 8 है, which of the following is the oldest Veda? निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद हो जाएगा ऋग्वेद, ठीक है। और अगर हम ऑर्डर की बात करें कि किस ऑर्डर में जैसे हमारे वेद हैं, तो वेदों की संख्या है, वेदों की संख्या है 4। सबसे पहले ऋग्वेद, फिर ऋग्वेद के बाद आएगा यजुर्वेद, मतलब ये सेकंड नंबर हो जाएगा अपना। उसके बाद फिर सामवेद और सबसे अंत में आएगा अथर्ववेद। सामवेद को संगीत का जनक भी माना जाता है और यजुर्वेद जो ये है गद्य एवं पद्य दोनों में ही लिखा गया है। तो आप चाहें तो इन चीज़ों को नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ चलते हैं। And the question is when and where national anthem was sung for the first time? सर्वप्रथम कब और कहाँ राष्ट्रगान गाया गया था? तो सर्वप्रथम राष्ट्रगान जो है कोलकाता में 11 दिसंबर को 1911 में गाया गया था। Question number 10 is what is the time period for singing our national song? ध्यान दीजिए ये नेशनल सॉन्ग है, नॉट नेशनल एंथम। राष्ट्रीय गीत गाने के लिए निर्धारित समय है, तो ये हो जाएगा 65 सेकेंड्स। कभी-कभी एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए आपको ऐसे दे देगा 1 मिनट और पाँच सेकेंड। तो आप लोग इससे डिस्ट्रैक्ट नहीं होएंगे। और नेशनल सॉन्ग जो है वो किसने लिखा है, तो उसका आंसर होगा बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने। Okay, question number 11 is what was the provision of Poona Pact signed between Mahatma Gandhi and Bhimrao Ambedkar in 1932? Mahatma Gandhi और भीमराव के मध्य जो 1932 में पूना समझौता हुआ था उसका प्रावधान क्या था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा joint constituency with with reservation for Harijans, यानी कि हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का प्रावधान उसमें किया गया था। और सही ऑप्शन इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 12 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है which of the following is not correctly matched. निम्नलिखित में से, इसमें हिंदी टाइपिंग नहीं हो पाई है तो मैं बोल देता हूँ, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। पहला है कि Morley Minto reforms communal representation, जो मॉर्ले मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स था सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के लिए आया था, उसका उद्देश्य था। और ऑप्शन बी है government of India act 1935 self government, ये भी सही है। Simon commission partition of India, ये गलत है, this option is wrong. So हमारे आंसर भी यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि जो साइमन कमीशन था वो रिव्यू करने के लिए आया था कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स को और अपने रिकमेंडेशंस सबमिट करने के लिए, उसको रिव्यू करने के बाद। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी को भी एक नज़र देख लेते हैं। ये है cabinet mission, formation of constituent assembly, तो ये बिल्कुल ही सही है। और कैबिनेट मिशन कब आया था? 1946 में। इसके तीन मेंबर भी थे कैबिनेट मिशन के, और ये इसके जो चेयरपर्सन थे वो थे Pethick Lawrence. Question number 13 is what was the number of female members in Indian Constituent Assembly. भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या ये थी 15। आप लोगों को देखने में ये क्वेश्चंस आसान लग रहे होंगे, मगर यूनिवर्सिटी लेवल के एग्जाम्स में इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं और ऑप्शंस को पढ़ करके हम वहाँ पे थोड़ा प्रेशर की वजह से गलत कर जाते हैं, तो इसको बहुत ध्यान से आप लोग करिएगा। Question number 14 is which article of Indian constitution talks about abolition of untouchability. भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता के त्याग के बारे में कहता है या फिर बात करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आर्टिकल 17। जो आर्टिकल 17 है ये कहता है कि हमें किसी प्रकार का छुआछूत नहीं करना चाहिए। ओके, और अदर ऑप्शंस के बारे में अगर हम लोग बा, बात कर लें तो आर्टिकल 15 एक फिल्म भी आई थी, आप लोगों ने देखा होगा, that there shall not be any discrimination on the base of birth place, colour, religion and sex, यानी कि किसी भी व्यक्ति के साथ जन्म स्थान, रंग, धर्म या फिर किसी भी प्रकार से उसके साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। एंड आर्टिकल 18 की हम बात कर लेती है अबोलिशन ऑफ टाइटल्स, मतलब टाइटल्स को मतलब हमें नहीं रखना चाहिए। अबोलिशन ऑफ टाइटल्स हिंदी मुझे नहीं आ रही है, बट अबोलिशन ऑफ टाइटल्स आप इसको याद रखिए, ये ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और question number D, option number D is article 19, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अपने फंडामेंटल राइट्स का एक पार्ट भी है, सारे ही फंडामेंटल राइट के एक पार्ट है। तो जो आर्टिकल नंबर ये 19 है, ये है अपने freedom of freedom freedom of freedom of speech, freedom of speech and expression, स्वतंत्रता किसकी, मतलब स्पीच की और मतलब अभिव्यक्ति की और भाषण की। तो question number 15 is in which part of our Indian constitution provisions of Panchayati Raj are mentioned. इसकी भी हिंदी टाइप नहीं हो पाई है, मैं आप लोगों के लिए हिंदी पढ़ देता हूँ कि भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज का वर्णन है। तो भारतीय संविधान के पार्ट 9 यानी भाग 9 में पंचायती राज का वर्णन है। और Panchayati Raj seventy third constitutional amendment, seventy third constitutional amendment के द्वारा नाइनटीन, 1992 में जोड़ा गया हमारे संविधान में। इस बात को आप लोग नोट कर लीजिए, कॉपी अगर लेके बैठे हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन भी इससे आते हैं। और दूसरे ऑप्शंस के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो पार्ट 1 है, part 1 of Indian constitution talks about union and states, and part 2 is it talks about citizenship, and I think from article 5 to 11 citizenship is mentioned. Article 5 से लेकर 11 तक सिटीजनशिप का मतलब नागरिकता का वर्णन है। इसको एक बार आप लोग भी चेक कर लीजिएगा, ये 5 से लेकर 11 ही तक हो। And part number and part 3, so part 3 of Indian constitution basically talks about it basically talks about the fundam our fundamental rights, हमारे मौलिक अधिकार क्या हैं, इनके बारे में इसमें बात की गई है। तो हमारे मौलिक अधिकार को आप जानते ही होंगे, 6 प्रकार के फंडामेंटल राइट्स हैं। ओके, तो चलिए अगले स्लाइड पे मूव करते हैं हम लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। Question number 16 is which organisation issues human development index. कौन सी संस्था मानव विकास सूचकांक जारी करती है? तो ये मानव विकास सूचकांक है, ये UNDP के द्वारा जारी किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। और जो भारत की रैंक रही है 2020 में इस HDI index के लिए हम कह सकते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, वो है 131st। ओके, इसको याद रखिएगा, it can be important, it it is important, मगर एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। और बात करें अदर ऑप्शंस की तो I L O international level organisation, labour organisation इसका फुल फॉर्म है। I am F का हो जाएगा full form international monetary fund, and U N S C is United Nations Security Council. Question number 17 is when was NABARD established? NABARD की स्थापना कब हुई थी? तो नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 12 जुलाई को 1982 में। एक मिनट, 1982 में, तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। और अगर अभी हम देखें तो नाबार्ड के चेयरमैन कौन हैं? तो नाबार्ड के चेयरमैन हैं डॉक्टर जी आर चिंटाला। नाम बहुत अच्छा है इनका, आसानी से याद हो जाएगा, doctor G R Chintala. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर 18 को देखते हैं। In which state Hornbill festival is celebrated? Hornbill उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो हॉर्नबिल उत्सव जो है ये मनाया जाता है नागालैंड में। ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है और हर, हर साल, हर वर्ष यह दिसंबर माह में मनाया जाता है, साल के अंत में ही मनाया जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। और आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकता है कि पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है। जैसे पक्के पागा, पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल अगर पूछेगा, पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो इसका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। मगर इस क्वेश्चन के लिए हमारा राइट आंसर होगा नागालैंड। एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूँ कि हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है और पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। ठीक है, question number 19 is brass is a mixture of, पीतल किसका मिश्रण है? तो जो पीतल है ब्रास, ये कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है, कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है। इसको याद करने के लिए अगर एक ट्रिक की बात करें तो ब्रास तो है ही, ठीक है, ब्रास, इसके बाद कूज, ब्रास कूज, ब्रास कूज मतलब ब्रास जो है सी यू से कॉपर हो जाएगा, जेड एन से जिंक होता है, तो ब्रास कूज याद कर लेंगे तो आपको ये पूरा याद हो जाएगा ब्रास क्या होता है। जब ब्रास याद हो ही गया, और इसी ऑप्शन में एक और मिक्सचर है जो काफ़ी एग्जामों में पूछा जाता है, जो है ब्रॉन्ज, और ये कॉपर और टिन से मिलता है, तो ये ठीक है, bronze is made up of copper and tin. Question number 20 is FIFA world cup 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये आयोजित किया जाएगा कतर में। और कतल की कतर की <laughs> सॉरी कतल की रा, सॉरी सॉरी कतर की जो राजधानी है ये है दोहा। कतर की कैपिटल क्या है?
कतल, कटर, कतर की राजधानी है दोहा। और आज, आज का ये सेशन यहीं पे समाप्त होता है। और मगर आपके लिए एक क्वेश्चन है अगले स्लाइड में, and the question for you is कि आसमान का रंग जो होता है वो क्यों नीला दिखाई देता है, मतलब why the colour of sky seems to be blue. तो आसमान का रंग किस कारण से नीला दिखाई देता है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, वहाँ पे इंतज़ार रहेगा आपके आंसर्स का। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और BHU पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको एजुकेशनल कंटेंट्स मिल सके और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी प्राप्त हो सकें। और अगर आप यूनिवर्सिटी गुरुकुल को भी सब्सक्राइब करना चाहें तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये अदर यूनिवर्सिटीज़ के लिए हमारा प्लेटफॉर्म है जो आपको वेरियस यूनिवर्सिटीज़ के लिए इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहता है। So thank you.